डियर लर्नर, जय हिंद। मैं Sulatan, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में SPECIAL EDUCATION क्वेश्चन बैंक यानी कि विशेष शिक्षा प्रश्न बैंक के MCQ SERIES 25, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें दर्शन से संबंधित धमाकेदार प्रश्न मिलेंगे आपको। आपकी डिमांड थी कि सर फिलॉसफी से रिलेटेड भी प्रश्न बनाइए, और इसी सीरीज के क्रम में आज जो MCQ SERIES 25 है इसमें आपको दर्शन से संबंधित ही प्रश्न मिलेंगे। इससे पहले जितने भी सीरीज बनाई जा चुकी हैं 1 से 24 तक, उन सभी को जरूर देखिए, उनमें भी आपके एग्जाम से संबंधित बेहतरीन प्रश्न हैं। आप चैनल में जाइए, प्लेलिस्ट बनी हुई है, सर्च करके आप आराम से देख सकते हैं। और यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए, साथ ही चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको तुरंत मिल जाए। साथ ही दोस्तों तक भी शेयर करिए। तो चलिए देखते हैं आज का यह वीडियो पूरा देखिए, स्किप मत करिए। क्वेश्चन नंबर 1 जो आपके सामने है, यह एक परिभाषा है, डेफिनेशन है कि दर्शन सत्य के स्वरूप की तार्किक विवेचना है। किसने कहा? ऑप्शन ए गांधी यानी कि महात्मा गांधी ने, option B Tagore, option C Radhakrishnan, option D Plato. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी राधाकृष्णन। राधाकृष्णन यानी कि दर्शन सत्य के स्वरूप की तार्किक विवेचना है। किसने कहा? ऑप्शन सी सही है, राधाकृष्णन ने। क्वेश्चन नंबर 2 जो आपके सामने है कि बौद्ध दर्शन के अनुसार मूल्य मीमांसा है। मैं आपको बता चुका हूं कि जो कितनी मीमांसाएं होती हैं, जो दर्शन की शाखाएं होती हैं वो 3, जिसमें तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और मूल्य मीमांसा। तो मूल्य मीमांसा क्या है बौद्ध दर्शन के अनुसार, यहाँ पर स्पेसिफिक कर दिया है। तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए चार आर्य सत्य, ऑप्शन बी अष्टांगिक मार्ग, ऑप्शन सी त्रिरत्न, या option D all of the above यानी कि उपर्युक्त सभी।
इसका जो सही जवाब है वो है option D, all of the above, यानी कि उपर्युक्त सभी। देखिए, जो बौद्ध दर्शन है वह ये मानता है कि जो व्यक्ति के अंदर मूल्य होने चाहिए, जिनमें उन्होंने चार आर्य सत्य का जिक्र किया है, और वो चार आर्य सत्य हैं जैसे कि दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध, दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, यानी कि इस संसार में सभी को दुख है और उस दुख का कोई ना कोई कारण होता है और इसका निवारण भी होता है और इसका अंत भी होता है। तो इसलिए हर व्यक्ति में यह समावेश है, दुख की घड़ी दुख होता ही होता है। तो इसको समझना है, इसको मूल्य के तौर पर समझना है। ऐसा नहीं कि ये, अ, दुख हो गया तो हम दुनिया छोड़ देंगे, मर जाएंगे, फांसी लगा लेंगे, ये सब नहीं। क्योंकि जो, अ, महात्मा गौतम बुद्ध थे उन्होंने यही सब देख करके ही आगे जब उन्होंने सारी सिचुएशंस देखी तो इन्हीं परिस्थितियों को देख करके ही आज वो इतने महान व्यक्ति बन पाए हैं। और उन्होंने अष्टांगिक मार्ग की चर्चा की है। अष्टांगिक मतलब आठ मार्ग होते हैं, जिनमें सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीव, सम्यक प्रयत्न, सम्यक स्मृति एंड सम्यक समाधि। ये आंग-, अष्टांगिक मार्ग बताए हैं, जिनमें से कि किस तरीके से एक व्यक्ति इन आठ मार्गों पे चलकर एक बेहतर मूल्यवान बन सकता है। साथ ही उन्होंने त्रिरत्न भी बताए हैं, जिसमें सील, समाधि और प्रज्ञा। तो सील मतलब एक प्रकार का सात्विक कर्म होता है कि हिंसा न करना, यानी कि अहिंसा, अस्तेय, सत्य, इस तरीके की चीज़ें करना, ब्रह्मचर्य का पालन करना, नशा का सेवन ना करना, ये सील से संबंधित है। और जो समाधि है ये नैसर्गिक यानी कि प्राकृतिक एक प्रकार की एकाग्रता है, इससे संबंधित बताया है। और प्रज्ञा जो हमारे, अ, विभिन्न प्रकार की जो सुनी हुई बातें होती हैं, भावनाओं से संबंधित होता है, ये चीज़ें हमारा जो मस्तिष्क होता है, प्रज्ञा जो हमारी स्मृति होती है, इससे भी रिलेटेड उन्होंने बात कही कि कैसे हम किसी चीज़ को समझते हैं, जानते हैं और किस तरीके से हम किसी चीज़ का पालन करते हैं। यहाँ पर ये भी उन्होंने मूल्य को आधार बनाया है। तो इसलिए हमारा तीनों ऑप्शन सही होगा, तो इसलिए डी होगा option D, all of the above, यानी कि उपर्युक्त सभी। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, यानी कि सांख्य दर्शन का प्रतिपादक किसे माना जाता है। तो चलिए देखते हैं। Option A Kapil, option B Patanjali, option C Kanada and option D Gautam. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कपिल।
क्वेश्चन नंबर फोर जो आपके सामने है कि वेदांत दर्शन के मूल ग्रंथ का क्या नाम है। चलिए देखते हैं। Option A Vedanta Sutra, option B Brahmasutra, option C Brahmagyan and option D Brahma Tattva. तो जो इसका सही जवाब है वो है option B Brahmasutra. Question number five जो आपके सामने है कि आदर्शवाद की उत्पत्ति किसके विचारों से हुई है। शायद आप इसे जानते होंगे, लेकिन बेहतरीन प्रश्न है, आ सकता है या किसी भी दर्शन के किसी भी विचारधारा से सवाल पूछा जा सकता है। तो हालांकि अभी क्वेश्चन नंबर फाइव जो आपके सामने है कि आदर्शवाद की उत्पत्ति किसके विचारों से हुई है, तो चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए अरस्तु यानी कि Aristotle, option B Plato, option C Socrates and option D Pliny. तो जो इसका सही जवाब है वो है ऑप्शन बी प्लेटो, यानी कि प्लेटो के विचारों से ही आदर्शवाद की उत्पत्ति हुई है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रश्न छह जो आपके सामने है कि निम्नलिखित में से आदर्शवाद का सिद्धांत नहीं है। ध्यान दीजिए यहाँ पर नहीं शब्द लगा हुआ है, जो कि हमें ये चीज़ें बहुत ही ध्यान में रखना होता है। हम जब भी एग्ज़ाम देते हैं तो हम क्वेश्चंस के दो चार शब्द पढ़ लेते हैं, पूरा ना पढ़ने की वजह से हम गलत करके चले आते हैं। तो ये भी आपको बहुत ध्यान में रखना होता है कि आदर्शवाद का सिद्धांत नहीं है। चलिए देखते हैं। ऑप्शन ए ब्रह्मांड ईश्वर द्वारा निर्मित है, ऑप्शन बी आध्यात्मिक जगत श्रेष्ठ है, ऑप्शन सी मनुष्य संसार की सर्वश्रेष्ठ रचना है एंड ऑप्शन डी भौतिक जगत श्रेष्ठ है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी भौतिक जगत श्रेष्ठ है, क्योंकि जो आदर्शवाद है वह आध्यात्मिक जगत पर विश्वास करता है, आत्मा, परमात्मा, विचारों पर, ब्रह्मा, इन सब चीज़ों पर विश्वास करता है। और मनुष्य संसार की सर्वश्रेष्ठ रचना इसलिए मानता है क्योंकि ये विचारों को मानता है, और विचार कहाँ उगते हैं? मनुष्य में। तो इसलिए मनुष्य के विचारों को तो मानता है लेकिन भौतिक जगत पर विश्वास नहीं करता। क्यों नहीं करता? ये मानता है कि भौतिक जगत नाशवान है, ये नष्ट हो जाता है, और जो नष्ट हो जाता है उसका कोई अस्तित्व नहीं है, इसलिए ये इस पर विश्वास नहीं करता है। इसलिए जो ऑप्शन हमारा डी है कि भौतिक जगत श्रेष्ठ है, तो इसके अनुसार भौतिक जगत श्रेष्ठ नहीं है, क्योंकि इन्होंने दो जगत को परिभाषित किया है, भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत, जिनमें से आध्यात्मिक जगत पर ये विश्वास नहीं करते हैं, क्योंकि वो ईश्वर नहीं है, वो आत्मा परमात्मा से नहीं है, वो क्या है, वो नश्वर है, यानी कि वो मर जाता है, नाश हो जाता है उसका, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन जो आपके सामने है कि सत्यम शिवम सुंदरम किससे संबंधित है? ऑप्शन ए प्रयोजनवाद से, ऑप्शन बी यथार्थवाद से, ऑप्शन सी प्रकृतिवाद से एंड ऑप्शन डी आदर्शवाद से। यानी इन सब की इंग्लिश भी है, यानी कि प्रयोजनवाद यानी कि प्रैग्मेटिज्म, यथार्थवाद यानी कि रियलिज्म, प्रकृतिवाद यानी कि नेचुरलिज्म एंड आदर्शवाद यानी कि आइडियलिज्म। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी आइडियलिज्म यानी कि आदर्शवाद से संबंधित है, क्योंकि ये जो शिव भगवान यानी जो सत्य है वही शिव है और जो शिव है वही सुंदर है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर एट जो आपके सामने है, और ये क्वेश्चन जो आपके सामने है क्वेश्चन नंबर एट कि शिक्षा में प्रकृतिवाद के जनक हैं। अब देखिए शिक्षा में प्रकृतिवाद के जो जनक हैं वो हैं कौन, ये देखते हैं, क्योंकि जो प्रकृतिवाद है यहाँ पर हिंदी थोड़ा सा इसकी मिस्टेक है, प्रकृतवाद लिख गया है, यहाँ पर प्रकृति ता में छोटी की मात्रा लगेगी, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। इसका option A Emile Zola, option B अरस्तु, ऑप्शन सी जो जीन जॉक रूसो, ये इसका पूरा नाम है, ऑप्शन डी प्लेटो। तो इसका जो सही जवाब है वो है option C Jean Jacques Rousseau, यानी कि हिंदी में पढ़ेंगे तो जॉ जॉक रूसो है, तो इसलिए ऑप्शन सी सही होगा। जो एमिल जोला हैं, एमिल जोला जब लिटरेसी नेचुरलिज्म की बात आती है, ध्यान दीजिए कभी लिटरेसी नेचुरलिज्म पूछ ले तो वो उससे संबंधित है। और जो आपके अरस्तु महोदय हैं ये भी एक दार्शनिक हैं, प्लेटो आदर्शवाद से संबंधित हैं, आप जानते ही हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही जवाब है वो ऑप्शन सी है, रूसो।
क्वेश्चन नंबर नाइन जो आपके सामने है कि एमिल पुस्तक के लेखक कौन है। ये एक ऐसा प्रश्न है, वो दर्शन के कहीं भी सवाल आते हैं तो ये पुस्तक का नाम आता ही आता है। बहुत कम है जहाँ ना पूछा गया हो, लेकिन ज़्यादातर ये पूछा जाता है। तो चलिए देखते हैं। Option A Emile Zola, option B अरस्तु, option C Rousseau and option D Plato. तो इसका सही जवाब है option C Jean Jacques Rousseau, यानी कि जॉ जाक रूसो। ऑप्शन सी सही है इसका। क्वेश्चन नंबर टेन, प्रश्न दस जो आपके सामने है और बेहतरीन प्रश्न है कि किस सामाजिक दार्शनिक का सिद्धांत सुखवादी सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन पे गौर करिए कि किस सामाजिक दार्शनिक का सिद्धांत सुखवादी सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। चलिए देखते हैं। Option A Herbert Spencer, option B Mahatma Gandhi, option C Arvind, option D Rajneesh Osho. तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए हर्बर्ट स्पेंसर। ये एक सामाजिक दार्शनिकवादी थे और इन्होंने हेडोनिस्टिक थ्योरी बताई है, जो सुखवादी सिद्धांत जिसे कहा जाता है, इसलिए हर्बर्ट स्पेंसर ऑप्शन ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन यानी कि प्रश्न ग्यारह जो आपके सामने है कि प्रयोजनवादी चिंतन का शुभारंभ कब और किसने किया। क्योंकि पहले तो सब हर चीज़ रटंत से रिलेटेड चला करता था, अब प्रैग्मेटिक्स, जो प्रैग्मेटिक्स हैं या प्रयोग हैं, इन सब से बाद में प्रक्रिया शुरू हुई। तो चलिए देखते हैं कब और किसने किया। ऑप्शन ए चौदहवीं शताब्दी रोस ने, यानी कि रॉस महोदय हैं जो। ऑप्शन बी पंद्रहवीं शताब्दी बेकन ने। ऑप्शन सी बारहवीं शताब्दी Plato. Option D none of these, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी पंद्रहवीं शताब्दी में बेकन महोदय ने इसका प्रयोजनवादी चिंतन का शुभारंभ किया था। आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे प्रयोजनवादी, लेकिन जो शुभारंभ है वो पंद्रहवीं शताब्दी में बेकन महोदय ने किया था या बेकन दार्शनिक ने किया था।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, प्रश्न बारह जो आपके सामने है और बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है कि प्रयोगवादी प्रयोजनवाद के प्रवर्तक कौन है। अब देखिए, अभी तक आप जानते थे कि प्रयोजनवाद है, लेकिन प्रयोगवादी प्रयोजनवाद के प्रवर्तक कौन है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं। Option A John Dewey, option B Ross, option B sorry option C Bacon, या ऑप्शन डी हक्सले। तो इसका सही जवाब है वो है option A John Dewey. John Dewey महोदय एक्सपेरिमेंटल प्रैग्मेटिज्म के प्रवर्तक हैं और आप जानते हैं कि जो जॉन डीवी के शिष्य हैं किलपैट्रिक, उन्होंने प्रोजेक्ट मेथड भी दिया था। तो ये सब प्रयोग को ही सत्य मानते हैं, यानी कि जो प्रयोगवादी प्रयोजनवाद का अर्थ है कि जब तक हम किसी भी एक्टिविटी को या कुछ भी हो, जब तक करके सिद्ध नहीं कर लेते तब तक हम उसे सत्य नहीं मानते। जैसा कि पिछली सीरीज में भी मैंने एक सवाल लिया था, प्रश्न लिया था कि truth is utility, utility is truth, यानी कि सत्य ही प्रयोग है या प्रयोग ही सत्य है। तो ये प्रयोजनवादी का सिद्धांत है या प्रयोजनवादियों का नारा है। तो इस चीज को आप ध्यान से पढ़िए, समझिएगा। यहाँ पर ऑप्शन ए सही होगा। प्रयोगवादी प्रयोजनवाद के प्रवर्तक कौन है? Option A John Dewey. Question number thirteen जो आपके सामने है कि प्रश्न तेरह कि मानव जीवन की भलाई मानव जीवन का सबसे बड़ा मूल्य है। ध्यान दीजिए, मानव जीवन की भलाई मानव जीवन का सबसे बड़ा मूल्य है, यह दर्शन की किस विचारधारा से संबंधित है? यह बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, ध्यान दीजिए। ऑप्शन ए प्रयोजनवाद से, ऑप्शन बी मानवतावाद से संबंधित है, या ऑप्शन सी नेचुरलिज्म यानी कि प्रकृतिवाद से संबंधित है, या फिर ऑप्शन डी आइडियलिज्म यानी कि आदर्शवाद से संबंधित है। तो जो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी ह्यूमनिज्म यानी कि मानवतावाद से संबंधित है। ये मानवतावादी जो हैं वो हमेशा मानव के ही सुख और उनके भलाई से संबंधित बात करते हैं, इसलिए मानव जीवन की भलाई मानव जीवन का सबसे बड़ा मूल्य है। ये मानवतावादी जो दर्शन है, मानवतावादी जो दार्शनिक हैं वो मानते हैं ऐसा, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा, मानवतावाद। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चौदह प्रश्न जो आपके सामने है कि दर्शन क्या है, what is philosophy. Option A मनुष्य के चिंतन की उच्चतम सीमा है, ऑप्शन बी किसी भी क्षेत्र के अंतिम स्वरूप को जानना है, या option C A and B both, आ और बा दोनों, या option D none of these, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है Option C A and B both. मनुष्य के चिंतन की उच्चतम सीमा है बिल्कुल दर्शन, क्योंकि दर्शन क्या है कि हम थोड़ा सा नहीं सोचते, बहुत ही गहराई तक अपने चिंतन को ले जाते हैं और बहुत ही उच्चतम सीमा तक। और दूसरा जो है किसी भी क्षेत्र के अंतिम स्वरूप को जाना। अंतिम स्वरूप का जैसे मैं एक उदाहरण दूं कि मान लीजिए कि जैसे अभी मोबाइल है, तो मोबाइल को किसने बनाया, मोबाइल यानी कि मोबाइल किस किस तत्वों से मिलकर बना है, क्या-क्या इसमें शामिल हुआ है, मोबाइल को बनाया किसने, जिसने बनाया है उसको सिखाया किसने, और अगर उसको सिखाया है तो उसको किसने सिखाया, या फिर सबसे पहला ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो मोबाइल बनाया, किस कंपनी का बनाया। जब हम उसके अंतिम स्वरूप को जान लेते हैं कि वास्तव में इसकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई है, that is philosophy. इसी को हम दर्शन कहते हैं कि जब हम किसी भी क्षेत्र की गहराई तक उसके वास्तविक स्वरूप को जान लेते हैं, या यूं कहें कि अल्टीमेट जो नेचर होता है, अल्टीमेट जो रियलिटी होती है, अंतिम सत्य होता है, उसी को जानना ही दर्शन होता है। क्वेश्चन नंबर 15 यानी कि प्रश्न 15 जो आपके सामने है कि वस्तु को वास्तविक एवं यथार्थ मानने को कहा गया। ध्यान दीजिए, वस्तु को वास्तविक एवं यथार्थ मानने को कहा गया प्रयोजनवाद से, यानी कि प्रयोजनवाद में। ऑप्शन बी रियलिज्म यानी कि यथार्थवाद में कहा गया। ऑप्शन सी नेचुरलिज्म यानी कि प्रकृतिवाद में कहा गया, या ऑप्शन डी आइडियलिज्म यानी कि आदर्शवाद में कहा गया। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी रियलिज्म यानी कि यथार्थवाद में यह कहा गया है कि वस्तु को वास्तविक एवं यथार्थ मानने माना जाए, इसलिए ऑप्शन बी सही होगा, यथार्थवाद। क्वेश्चन नंबर 16 जो बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है कि ज्ञान जीवन के लिए इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? क्योंकि इससे पहले बहुत सारे ऐसे नारे थे, सिद्धांत थे, ज्ञान ज्ञान के लिए, ज्ञान व्यवसाय के लिए, ज्ञान शिक्षा के लिए, ऐसे बहुत सारे चले, लेकिन इन सबको रिजेक्ट करके ज्ञान जीवन के लिए है इस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया या किसके द्वारा किया गया, ये हम देखते हैं। ऑप्शन ए बाय प्रैग्मेटिस्ट्स यानी कि प्रयोजनवादियों द्वारा, ऑप्शन बी बाय रियलिस्ट्स यानी कि यथार्थवादियों द्वारा, या ऑप्शन सी बाय नेचुरलिस्ट यानी कि प्रकृतिवादियों द्वारा, या फिर ऑप्शन डी बाय आइडियलिस्ट यानी कि आदर्शवादियों द्वारा। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी बाय रियलिस्ट यानी कि यथार्थवादियों द्वारा ज्ञान जीवन के लिए है इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया।
क्वेश्चन नंबर 17 यानी कि प्रश्न 17 है जो आपके सामने है कि दर्शन की कौन सी विचारधारा ज्ञानेंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती है। ध्यान दीजिएगा, बेहतरीन प्रश्न है। ऑप्शन ए प्रयोजनवाद, ऑप्शन बी प्रकृतिवाद, ऑप्शन सी आदर्शवाद या ऑप्शन डी यथार्थवाद। इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन डी यथार्थवाद यानी कि रियलिज्म। ये क्या है विचारधारा, ये जो है ये ज्ञानेंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती है। क्वेश्चन नंबर 18 यानी कि प्रश्न 18 है जो आपके सामने है कि निम्नलिखित में से दर्शन की शाखाएं हैं, ब्रांचेस ऑफ फिलॉसफी। देखते हैं। ऑप्शन ए तत्वमीमांसा यानी कि मेटाफिजिक्स, ऑप्शन बी ज्ञान मीमांसा यानी कि एपिस्टेमोलॉजी, ऑप्शन सी मूल्य आचार मीमांसा यानी कि एक्सियोलॉजी। आचार ये खाने पीने वाला नहीं है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर मूल्य आचार यानी कि हमारा व्यवहार, हमारे जो, अ, सिद्धांत हैं, हमारा उचित अनुचित, सत्य असत्य बोलना, ये सब हमारे मूल्य हैं बेहतरीन। ये option D all of the above यानी कि उपर्युक्त सभी। तो इसका जो सही जवाब है वो है option D all of the above यानी कि उपर्युक्त सभी। तो ये जितने भी हैं सब दर्शन की शाखाएं हैं। ये जान लीजिए कि जब हम किसी भी दर्शन की किसी भी विचारधारा को अगर समझना है तो हमें उस विचारधारा की तत्वमीमांसा, ज्ञान मीमांसा और मूल्य मीमांसा, जब तक इन तीनों से संबंधित उन्हें नहीं समझेंगे तब तक वो अच्छे तरीके से आप उन्हें नहीं समझते हैं। तो ये एक प्रकार का बेस है, आधार है, इसलिए इनको भी जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 19, प्रश्न 19 जो आपके सामने है कि दृश्यते अनेन इति दर्शनम का अर्थ है। ध्यान दीजिए कि दृश्यते अनेन इति दर्शनम, ये एक ऐसा है कि, अ, मतलब एक संस्कृत में लिखा हुआ है, ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। इसका अर्थ क्या होता है ये देखते हैं। ऑप्शन ए जिसे देखा जाए वही दर्शन है, ऑप्शन बी जिसे ना देखा जाए वही दर्शन है, या ऑप्शन सी देखकर सीखना ही दर्शन है, या फिर option D all of the above यानी कि उपर्युक्त सभी। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए जिसे देखा जाए वही दर्शन है। और ये दृश्यते अनेन इति दर्शनम यह उपनिषद में लिखा है। ये ध्यान दीजिएगा, ये कहाँ लिखा है? उपनिषद में लिखा हुआ है, दृश्यते अनेन इति दर्शनम।
जिसे देखा जाए वही दर्शन है। यानी जब आप किसी के स्वरूप की प्रत्यक्ष चीज़ों को देख लेते हैं, देखने का मतलब ये नहीं है कि मान लीजिए आपके घर में एक टोकरी रखी है या एक बाल्टी रखी है, आपने उसे देख लिया, वो दर्शन नहीं है। दर्शन तो तब है जब आप ये जान लें कि बाल्टी किससे बनी है, बाल्टी को बनाने के लिए कैसा दिमाग चला, किसने बनाया, पहला व्यक्ति कौन है, इसकी प्लास्टिक कहाँ से आई, कैसे इसकी उत्पत्ति होती है। जब आप उसके एकदम ऐसे डीप वे में चले जाते हैं तब हम उसको दर्शन कहते हैं। दर्शन जैसे कि बहुत सारी जगह देखेंगे कि दर्शन मतलब देखना, तो यहाँ पर फिलॉसफी दर्शन का मतलब किसी को देख लेना ही दर्शन नहीं है। देखने का मतलब है उसके वास्तविकता को देखना, अल्टीमेट, यानी कि जो अल्टीमेट का मतलब उससे आगे कुछ नहीं। तो यदि आप उसे देख लेते हैं, that is philosophy. Question number twenty यानी कि प्रश्न बीस जो आपके सामने है कि दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है, किसने कहा? ऑप्शन ए काम्टे, जिसको हम अगस्त काम्टे भी कहते हैं, option B Herbert Spencer, option C Plato, या फिर ऑप्शन डी अरिस्टोटल यानी कि अरस्तु। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कॉम्टे, यानी कि आदर्श, सॉरी दर्शन विज्ञानों का विज्ञान है कि philosophy is the science of science. किसने कहा? काम्टे ने। तो ये रहे आज के बीस प्रश्न और मुझे उम्मीद है कि आपको प्रश्न बहुत अच्छे लगे होंगे। मैं उम्मीद कर सकता हूँ, बाकी आप कमेंट करके बताइए कि प्रश्न कैसे हैं, क्योंकि आपके कमेंट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है और उसी मोटिवेशन के आधार पर नेक्स्ट जो सीरीज़ बनती है वो और बेहतर प्रश्न होते चले जाते हैं। तो कमेंट आप ज़रूर करिए, बताइए कैसा है, ये सीरीज कंटिन्यू रहनी चाहिए या नहीं रहनी चाहिए, ये भी आप ज़रूर बताइए। प्रश्नों का स्तर कैसा है आप ये भी बताइए। यदि आपका कोई सुझाव है तो आप वो भी दीजिए, आपके सुझावों का स्वागत है। कमेंट बॉक्स जिंदाबाद। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में। Thank you so much, आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। यदि आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए यदि चैनल में पहली बार हैं। साथ ही ये जो आपको घंटी दिख रही है इसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो नई बने वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। साथ ही दोस्तों तक शेयर ज़रूर किया करिए। अकेले अकेले लाभ उठाएंगे तो फ़ायदा नहीं देगा, इसलिए दोस्तों को भी बताइए और सब लोग साथ में सीखिए। चलिए, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।